मैं Dr.SHOBHA SINGH, पूर्व प्राचार्य, नवयुग कला एवं वाणिज्य महाविद्यालय, jabalpur. शिक्षकों के लिए सृजनात्मकता एवं नवाचार के विषय में आज मैं आप लोगों के सामने चर्चा करूंगी। Importance of creativity and innovation for teachers. सृजनात्मक एवं नवाचार का आज के समय में बहुत अधिक महत्व है। शिक्षकों की सृजनात्मकता बढ़ाने के लिए आधुनिक तकनीकों का उपयोग बहुत आवश्यक हो जाता है। शिक्षा एवं सूचना प्रसारण की अहम भूमिका आज हमारे सामने दिखाई देती है। भौतिक संसाधनों के साथ सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का प्रयोग बहुत आवश्यक है। विद्यार्थियों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास भी बहुत आवश्यक है। नई तकनीक का स्वागत करना हमारा परम धर्म है। आज ऑनलाइन कक्षा एवं ऑनलाइन यूनिवर्सिटी को बढ़ावा देना भी हमारे लिए आवश्यक हो गया है। हम ये सब देखते हैं कि किस प्रकार से आज विश्व में शिक्षा के क्षेत्र में शैक्षिक तकनीकी के उपयोग की चर्चा हो रही है और दिन प्रतिदिन यह बात बहुत प्रबलता से उठाई जा रही है। परिणामतः विकसित देशों में तो radio, tape recorder, video tape, film, close circuit, television, computer, video conferencing, internet, tab इत्यादि का प्रयोग अब सामान्य है। इनमें से कंप्यूटर शिक्षण सर्वाधिक प्रचलित है। आधुनिक शैक्षिक तकनीक के द्वारा ही शिक्षण कार्य करने की प्रक्रिया पाश्चात्य देशों में की तरह भारत में भी प्रगति कर रही है। जैसे वहाँ शिक्षक कंप्यूटर के माध्यम से, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, टैब, लैपटॉप, लैपटॉप इत्यादि के उपयोग द्वारा शिक्षण कार्य करते हैं। भारत में भी इन आधुनिक तकनीक का इस्तेमाल शालेय शिक्षण में होने लगा है। शिक्षकों की सृजनात्मक बढ़ाने तक बढ़ाने के लिए आज हमें नवाचार की इन सभी विधियों को और साथ ही तकनीकी का उपयोग भी बहुत अवश्य करना चाहिए। विदेशों में तो कक्षा पहली से ही कंप्यूटर एवं टैबलेट में पढ़ाई कराई जाती है, जैसा कि आज हमारे यहाँ भी बहुत ही ज़्यादा टैबलेट के माध्यम से या मोबाइल पर के माध्यम से या ऑनलाइन टीचर्स की उपलब्धता के माध्यम से पढ़ाई कराई जा रही है। और हम सभी जानते हैं इस दौर में जहाँ पर हम सब लॉकडाउन में हैं और इस एक कोरोना नामक कोविड नाइन्टीन के माध्यम से जो बीमारी फैल रही है उसके कारण सभी लोग घरों में कैद हैं और ऐसे समय में बच्चे भी परीक्षा नहीं दे पाने की स्थिति में या उनके कोर्स नहीं हो पाने की स्थिति में टैब या लैपटॉप या मोबाइल के माध्यम से ही कक्षाएं ले Teachers ले रहे हैं और बच्चे उसमें अध्ययन कर रहे हैं। यह बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि एक समय में ही कहा जाता था कि मोबाइल से दूर रखो बच्चों को, आंखें खराब हो जाएंगी, टीवी से दूर रखो। लेकिन आज यही टीवी, आज यही मोबाइल, यही लैपटॉप हमारे बच्चों के शिक्षण कार्य को बहुत अधिक आगे बढ़ा रहा है। इसी के माध्यम से, समर कैंप के माध्यम से, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से और ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से बालक बालिकाएँ घर पर रहकर शिक्षण का, शिक्षा अध्ययन कर रहे हैं और शिक्षक भी पूर्ण संलग्नता और तल्लीनता के साथ में इनोवेशन के माध्यम से शिक्षा दे रहे हैं। जैसा कि विदेशों में होता है, उसी प्रकार से टाइम टेबल के अनुसार उन्हें पढ़ाया जाता है, फिर वापस वहाँ पर आकर अगले दिन की पढ़ाई शुरू होती है। प्रत्येक मानव अपनी क्षमता के अनुसार अपना विकास करने का प्रयास करता है, जिसमें बाह्य तत्व के रूप में शिक्षा एवं सूचना प्रसारण विज्ञान अपनी अहम भूमिका निभाते हैं। शिक्षक शिक्षा पद्धति का मुख्य आधार होता है। सूचना मानव को अपनी क्षमता पहचानने में सफल होती है। आज का युग नवाचार का युग है। सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के अभाव में अनेक विकास के कार्यक्रम रुक जाते हैं। सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी ने शिक्षा के क्षेत्र में अपनी विशेष उपस्थिति अंकित कराई है। अब शिक्षक को अपनी सृजनशीलता को बढ़ाने एवं अध्यापन शैली में दक्ष होने के लिए सूचना एवं प्रौद्योगिकी में भी दक्ष होना चाहिए। आज शिक्षा के क्षेत्र में आधुनिक तकनीक के साथ साथ सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी भौतिक संसाधनों का बहुतायत उपयोग किया जा रहा है, जैसे calculator, digital library, multimedia video conferencing, profile बनाना, पावर पॉइंट बनाना, M S Word, M S Office आदि अनेक अनेक साधनों के द्वारा शिक्षण कार्य को आधुनिक बनाया जा रहा है। सूचना क्रांति के इस युग में शिक्षक की सफलता एवं सार्थक भूमिका तभी सिद्ध होगी जब वह इन माध्यमों के साथ ही शिक्षा के अध्ययन के साथ साथ शिक्षार्थियों को एक ऐसा ज्ञान दे जो उन्हें भविष्य के लिए एक मंजिल तय कर सके, उन्हें एक रोजगार का अवसर प्रदान करे, साथ ही साथ में अपनी स्किल या अपने कौशल को डेवलपमेंट करने के लिए, उनको बढ़ाने के लिए भी कार्य कर सकता है। एक शिक्षक को नित्य नवीन सूचनाओं को प्राप्त करने का सतत एवं सजग प्रयास अवश्य करना चाहिए, जिससे प्राप्त सूचनाओं का उपयोग कर वह बालक के व्यक्तित्व का भली प्रकार विकास कर सके। नवीन तकनीकी की बदौलत से ही संपूर्ण विश्व एक परिवार के रूप में हो गया है। Computer, internet, Skype, FaceTime, website, WhatsApp आदि से सारे विश्व को आदि ने सारे विश्व को एक छत के नीचे ला दिया है। शैक्षिक नवाचारों की उपयोगिता किसी भी कीमत में कम नहीं है। शैक्षिक नवाचार से शिक्षण प्रक्रिया में नए तथा उपयोगी परिवर्तन किए जा सकते हैं। शैक्षिक शोध कार्य में नवाचार की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। शैक्षिक नवाचारों से शिक्षा से संबंधित सभी वर्गों को लाभ हो सकता है। नवाचारों के प्रयोग से ही शिक्षण श्रम में भी कमी लाई जा सकती है। नवाचारों के माध्यम से ही तकनीकी ज्ञान और मानवीय श्रम का उपयुक्त उपयोग भी संभव है। हम सभी जानते हैं कि नवाचार और शैक्षिक तकनीक आज हमारे लाइफ स्टाइल में रम गई है। साथ ही साथ में विशेष रूप से छोटे बालक बालिकाओं में, छात्रों में, विद्यार्थियों में तो यह बहुत अधिक प्रचलन में आ चुकी है। कोई भी विद्यार्थी कहीं भी हो, यदि उसे कुछ सर्च करना है, कोई शब्द का अर्थ जानना है, किसी के विषय में जानना हो, तो वह गूगल के माध्यम से या किसी अन्य माध्यम से भी प्राप्त अपनी जानकारी प्राप्त कर वह नया ज्ञान प्राप्त कर लेता है। इसलिए आज शिक्षा शैक्षिक तकनीक का महत्व बहुत अधिक बढ़ गया है। इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन टेक्नोलॉजी। शैक्षिक तकनीक ने शिक्षा के क्षेत्र में प्रभावी क्रांति उत्पन्न की है और इसने शिक्षण प्रक्रिया को विशेष रूप से प्रभावित भी किया है। शैक्षिक तकनीकी उपयोगिताएं बहुत सारी हैं, जैसे शिक्षण की प्रक्रिया को अधिक प्रभावशाली बनाया जा सकता है। आज जनसाधारण के पास रेडियो, टेलीविज़न, टेप रिकॉर्डर की सुविधाएं सुलभ हैं। इनमें उपयोग शिक्षा के लिए भी किया जा सकता है। पत्राचार, पाठ्यवस्तु को अभिक्रमित अनुदेशन तथा radio, Doordarshan, tape recorder, mobile इत्यादि के माध्यम से और भी प्रभावशाली बनाया जा सकता है। शैक्षिक तकनीकी के फलस्वरूप एक प्रभावशाली शिक्षक के ज्ञान और कौशल का लाभ सभी उठा सकते हैं, चाहे वह नगर में रहता हो या गांव में अथवा पहाड़ों में। उसके पास रेडियो, दूरदर्शन, मोबाइल है यदि, तो वह अभिभाषण का सभी दूरदर्शन पर अभिभाषण का देश के प्रत्येक भाग में पहुंचाया जा सकता है। कंप्यूटर के उपयोग से शिक्षकों तथा मौलिक रूप से संचित किया का ज्ञान मौलिक रूप से संचित किया जा सकता है। उसके बाद विद्यार्थी उनके विचारों को मौलिक रूप में सुन भी सकते हैं और देख भी सकते हैं। शिक्षण अधिगम तथा प्रशिक्षण की दृष्टि से शैक्षिक तकनीक का विशेष महत्व है। वह प्रभावशाली शिक्षक की उपादेयता में भी वृद्धि कर सकता है। वर्तमान समय में आज का विद्यार्थी अपेक्षा करता है कि उसका शिक्षक उसे घिसा पिटा परंपरावादी ज्ञान न दे, वह उसे आधुनिक समय की मांग के अनुसार शिक्षण कार्य करे। इंटरनेट के उपयोग से जानकारियों का अभाव उसे नहीं है, वह तो यही चाहता है नवीन ज्ञान प्राप्त करे नवीन तकनीकी के माध्यम से, जिससे वह हमेशा अपडेट रहे। मैं एक बात और कहना चाहूँगी कि जिस प्रकार से सृजनात्मकता के विकास के लिए नवाचार के साधनों की उपेक्षा नहीं कर सकते हैं, परंतु आवश्यकता इस बात की भी है कि शैक्षिक तकनीक को इस प्रकार रूपांतरित कर दें कि वह हमारी संस्कृति की पोषक एवं परिवेश के अनुकूल बन सके। आज शिक्षक को बहुत आवश्यकता है कि वह हमारी संस्कृति को और भी ज़्यादा पोषक बनाए, उसमें नई तकनीकी के साथ साथ नए संस्कारों को भी डालने का भी काम आने वाली पीढ़ी को विकसित और परिष्कृत करने के लिए आवश्यक है।
मनुष्य उन लक्ष्यों को प्राप्त करे जो महापुरुषों के हृदय में सदा विद्यमान रहते हैं। हमारे ऋषियों में ऋषि मुनियों ने भी सदैव यही कहा है, जहाँ से अच्छा मिले उसे ग्रहण करो, तभी एक गौरवशाली राष्ट्र का निर्माण होगा। आज यह बात बिल्कुल सही और हकीकत में है। बहुत बहुत धन्यवाद।